नमस्कार मैं निश्या आप देख रहे बिगनी उस पाका चली बढ़ते खबरों की ओर बाका जिले के अमरपूर एवं बाका थाना की सीमा पर डुवानी गौ के समेब चांदर नदी में एक अग्यात व्यक्ति के सब बरामत किया गया है पुलिस देर साम तक सीमा विवात को लेकर उल्ची रही प्राप जानकारी के अनुसार डुवानी गौ के समेब चांदर नदी में एक अग्यात व्यक्ति के सब मिलनी की सूशना पर आस पास के गौ के लोग वहाँ पहुचे लेकिन सब की पहचान नहीं हो सकी घर्टा के जानकारी मिलने पर अमरपूर पुलिस वहाँ पहुची लेकिन नदी में सीमा देख पुलिस पदादिकारी ने इसके जानकारी वर्यदिकारी को दे दी सीमा विवात को लेकर देर साम तक पुलिस नदी में ही बैठी रही इधर ग्रामीनों ने बताया कि मीट तक का सब काफी छत विक्षत अवस्था में मिली है सब को देखने से ऐसा लगता है कि उसकी मौत के बाद उसे नदी में गार दिया गया सब के दोनों हाथ एवं पैर कटे हुए हैं हाला कि सब के सरीर पर कपड़े देख लग रहा है कि कुछ दिन पहले ही उसकी मौत हो गई है फिलहाल सीमा विवात सलटने के बाद पोस्ट माटम होने पर ही मामला का खुलासा हो सकता है कि उप्त व्यक्ति के मौत हुए है या उसकी हत्याकर नदी में सब को गार दिया गया बाता जिली के अमरपूर पूलीस के दौरा अवयात बालू उठाओ पर पूर ने रूप से प्रतिवन लगाने के बावजूद भी बालू माफ्या अवयात खाटों से बालू उठाओ करने से बास नहीं आ रहे है अमरपूर थाना चेतर के मालदेव चक, पूरन चक, किसनपूर घाट एवं ताटी गौँ इस्थित कुम्हारा घाटों से आई दिन बालू माफ्या के द्वारा बालू खनन की घटना को धडले से अंजाम दे रहे हैं बालू माफ्या का नेटवर्क अमरपूर थाना गेट के सामने इस्थित होटल, बस स्टेंड, पूरानी चौक, इंगलिस मोट चौक, बुच्ची मोट, महमतपूर काली अस्थान प्रेस कलब के निकट फैली हुई है जो प्लीस पर सासन के हर गती बीधिया का खवर एक दूसरे को मुवाइल के माध्यम दे कर सतर करते रहते हैं हाला कि अमरपूर थाना अध्यक्ष अर्विंद कुमार राय के द्वारा आए दिन इन बालू माफ्या पर नकेल कसने के लिए गुप्त रूप से चापे मारी भी की जा रही है और कई बार थाना अध्यक्ष बालू लदी ट्रेक्टर पकड़ने में सफल भी हो जाते हैं इन्होंने बताया कि बालू माफ्या को चीहित किया जा रहा है जल्दी बालू खरन में सलिप लोग सलाकों के पीछे होंगे उधर दूसरी तरफ थाना अध्यक्ष के द्वारा निरंदन किये जा रहे हैं चापे मारी अभ्यान से बालू माफ्या में साफ तौर पर हरकम देखी जा रही है अमरपूर अस्थानी रेफरल अस्पताल में सनीवार के दिन प्रधान मंतरी मातरेत्य सुरक्षा ब्यान के तहट एक सीविर का आयोजन किया गया सिविर में चपरी, महोता, भासागंज, भिकरपूर, पवई, चानकीपूर, महादेपूर, गड़ाय, भदेरिया, तहटी, आधी ग्रामिन छेत्रों से हसारों की संख्या में गर्वती महिला पहुची थी सिविर में मुख्य रूप से डॉक्टर दिप्तिस सिन्हा, डॉक्टर सुधक कुमारी, डॉक्टर रेनु का दुवे, डॉक्टर नवल किशोर साथ, सोस्त प्रवंदक सुनिल कुमार चौदरी, डाटा सेंटर अभिसेक कुमार खोश, रोविंद्र कुमार सेंग, एनेम पप्पु कुमार समयत आने करमी उपस्तित थें बिहार सरकार के नीदेसों के बाद पूरे बिहार के बिविन प्रखंडों वजीलों में जमीन सम्वद्धित विवात के निप्तारों को लेकर जनता दर्वार का आयोजन किया गया इसी कड़ी में सनिवार के दिन थाना परिशन में जनता दर्वार का आयूजन किया गया जनता दर्वार में अमरपूर स्जियों की अनुपस्थिती में आये फर्यादियों के फर्यात राजस्प करमचारी विकास कुमार जाने सुनी जन्तादर्वार में राजस्करमचारी के अलावे अमरपूर्थाना धेच अर्विंद कुमार राय, प्रसिच्यू महिला दोरोगा सुमन ठाकुर समेत अने कर्मे उपसी थे जन्तादर्वार में सनिवार के दिन, पिछले सनिवार के दिन प्राप्थ छे आविदन का निश्पादन किया गया, जबकि जमीन संबंधित विवात को लेकर ग्यार नए आविदन प्राप्थ हुए हैं जिसमें छोटी भार गाव निवासि सुमोत यादफ ने अपने गोतिया के उपर जबरन जमीन कपजा करने का आरोप लगाया तो वही अमरपूर सहर के मनुज महतो ने गोतिया द्वारा जमीन में हिसा नहीं देने का आरोप लगाया